Optical isomerism के क्या कारण है हमारे पास? सबसे पहला जो कारण है वो Chiral carbon एटम की प्रेजेंस होनी चाहिए। जो Chiral carbon एटम है उसकी पहचान करने के लिए आपको ये दिमाग में रखना होगा, जो ऑब्जर्वेशन है कि जो चारों ग्रुप्स है, जैसे हम यहाँ पे शो करें ए बी डी और ई, इसका मतलब ये चारों जो इसकी सराउंडिंग वाले ग्रुप हैं वो डिफरेंट होने चाहिए, एक भी ग्रुप सेम नहीं होना चाहिए। दूसरा जो Optical isomerism का कारण है वो non super imposable mirror image होनी चाहिए। इसके लिए आपको हम यहाँ पे non super imposable mirror image की एक यहाँ पे एग्जांपल शो कर रहे हैं। जैसे अगर हम ज़ीरो को देखें मिरर के अंदर तो वो ज़ीरो ही नज़र आएगा, बट अगर हम थ्री को देखें मिरर के अंदर तो ये उल्टा नज़र आएगा। It means ये वाली जो इमेज है वो सुपर इम्पोज कर रही है, बट जो थ्री वाली इमेज हमने शो की है वो non super imposable mirror image है। तो इस तरह से ये दो कारण आज हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं Optical isomerism के।